गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स जैसा कि आप सब जानते हो, इस समय में हम क्या मना रहे हैं? स्वच्छता पखवाड़ा मना रहे हैं। मैं हूँ Baljeet kour और आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ। आज का जो टॉपिक है, वह है पर्सनल हाइजीन। तो प्यारे बच्चों, आपसे एक बात करने आई हूँ। वो बात यह है कि जब हम पर्सनल हाइजीन की बात करते हैं तो बड़े बच्चे तो अच्छे से समझ जाते हैं, आपके छोटे भाई बहन भी हैं, आपको ये करना है कि उनको भी अच्छे से समझाना है कि पर्सनल हाइजीन को कैसे फॉलो करना है। डियर स्टूडेंट, सबसे मज़ेदार बात यह है, मज़ेदार कैसे कहूँ मैं, एक कोरोना महामारी आई। इस महामारी ने एक चीज़ हमें सिखा दी। ये क्या था कि ऐस कहते हैं ना ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, तो सब के सब लोग इतने अटेंटिव हो गए इस बीमारी के डर से कि उन्होंने बहुत सारा पर्सनल हाइजीन सीख लिया। लेकिन इसके साथ साथ ही जैसे ही ये लॉकडाउन वगैरह खुला तो आप लोग थोड़े से नॉन सीरियस हो गए हो। और मैंने ये चीज़ नोटिस की है कि आप वो जो पर्सनल हाइजीन की चीज़ें आपने बार बार हाथ धोना, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना, एक दूसरे से दूरी बना के रखना, अपने आगे पीछे का जो भी जितना भी एरिया है, सराउंडिंग्स है, उनको साफ़ सुथरा रखना, ये सब चीज़ें हम ऑलरेडी हमने कोरोना के दौरान सीखी। हम सब्जियों को, फ्रूट्स को धो के खाते थे, हम हर चीज़ में ध्यान रखते थे, नहाना धोना, हर चीज़ में पर्सनल हाइजीन इस कोरोना ने सिखाई। लेकिन अब सब लोग नॉन सीरियस हो रहे हैं और दोबारा से वही पुराने ट्रैक पे जा रहे हैं। तो पर्सनल हाइजीन की जहाँ तक बात आती है तो उसको हम ऐसे समझते हैं कि जिसमें हर तरह की हाइजीन आ जाती है, जिसमें ऑरल हाइजीन आ जाती है, जिसमें आपका जो होम की हाइजीन है वो आ जाती है, आपके फूड से रिलेटेड हाइजीन आ जाती है। तो आइए इसके बारे में अच्छे से जानते हैं।
प्यारे बच्चों, जब हम पर्सनल हाइजीन की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहले बात आ जाती है ऑरल हाइजीन की। ऑरल मीन्स आपके मुंह से रिलेटेड। तो आपको अपने भाई बहनों को सिखाना है कि दिन में दो बार ब्रश ज़रूर करना है, सुबह भी और रात को सोने से पहले भी, और मीठा खाने के बाद भी करना है। इसके अलावा अगर हम हैंड्स और फुट की बात करें तो अपने नेल्स आपने साफ़ सुथरे रखने हैं और शॉर्ट शॉर्ट के बल्कि ट्रिम करने हैं हमेशा। उसके बाद आपने रोज़ नहाना है, टेक बाथ एवरी डे, और माइल्ड सोप का भी इस्तेमाल करना है, अपने प्राइवेट पार्ट्स को भी अच्छे से साफ़ करना है। आ, और जो आपका बाल हैं, बालों को गंदा नहीं रहने देना है। हफ्ते में दो बार तो अपने बाल आपने ज़रूर धोने हैं और अच्छे से बाल धोने के बाद कंघी तो रोज़ ही करनी है बालों को, ताकि बालों में किसी तरह की कोई गंदगी ना रहे। ये भी आपकी आंतरिक स्वच्छता में आता है। तो इसके साथ साथ जब भी कभी आप स्नीज करें, यानी कि छींक मारें या खांसी करें, तो खासकर छोटे भाई बहनों को सिखाना है कि रुमाल हमेशा मुंह पर रखें, सीधा किसी के ऊपर ना खांसें।
बिफोर और आफ्टर मील आपको हैंड्स ज़रूर धोने हैं और 30 सेकंड तक धोने हैं और जब भी मौका लगे हाथ धोते ही रहना है। हमेशा साफ़ सुथरे कपड़े पहनने हैं, क्लीन होने चाहिए और साफ़ होने चाहिए, गंदे कपड़े नहीं पहनने हैं, इससे बीमारियाँ भी होती हैं। और हर तरह से एक और इंपॉर्टेंट बात, आपके कानों के अंदर जो वैक्स होती है उसको भी टाइम टाइम पर साफ़ करते रहना है, इस बात का खास ध्यान रखना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, स्वच्छता में आपने अपने आसपास को क्लीन रखना है, जो भी गंद कूड़ा है वो डस्टबिन में डालना है, ठीक है। तो फ्लश टॉयलेट का जो हाइजीन है, जितनी बार भी बाथरूम जाओ तो टॉयलेट को फ्लश ज़रूर करो और जो रिंग होता है बॉयज़ खासकर वो, वो उठाकर ही बाथरूम का इस्तेमाल करें। तो इस तरह से प्यारे बच्चों, ये जो आपकी जो पर्सनल हाइजीन की चीज़ें हैं इसको ज़रूर अपनाएं और छोटे भाई बहनों को भी सिखाएं।
तो डियर स्टूडेंट्स, ये सारी टेक्निक्स आप अपना कर आप अपने घर को और अपने आप को, अपने भाई बहनों को सुरक्षित रख सकते हैं पर्सनल हाइजीन को अपनाकर। इसके साथ ही डियर स्टूडेंट्स, हमारे बच्चों ने, टेंथ क्लास के बच्चों ने भी छोटी छोटी सी इंस्ट्रक्ट सी भेजी थी, वो भी मैं आपको भी दिखा देती हूँ, उनको भी देखिए ध्यान से, वो उन्होंने भी कोशिश की है आपको कुछ समझाने की।
भाई साहब क्या आप अपने सर के पीछे से देख सकते हो?
हाँ जी भाई साहब। नहीं।
क्या आप अपनी चप्पल को सर में पहन सकते हो?
भाई साहब कैसी पागलों वाली बात कर रहे हो आप?
तो आपने मास्क ऐसे क्यों लगाया?
सॉरी भाई साहब।
आप सुरक्षित रहिए, समझदार बनिए और देश को भी सुरक्षित कीजिए। धन्यवाद।
तो अंत में मैं यही कहूँगी कि cleanliness is next to godliness. तो प्यारे बच्चों, अपने आप को साफ सुथरा रखिए, पर्सनल हाइजीन अपनाइए। Have a nice day.